नमस्कार बच्चों, आप सभी का स्वागत करती हूँ मैं Kusum Prasad e Vidya channel number नौ पर। और आप सभी स्टूडेंट्स यानी कक्षा नौ के सभी विद्यार्थी आज पढ़ेंगे सोशल साइंस का सब्जेक्ट और आज का जो टॉपिक है, जो पार्ट है Climate पार्ट वन हम लेंगे, जिसे पढ़ाने के लिए हमारे एक्सपर्ट भी स्टूडियो में मौजूद हैं। सर हैं श्री अशोक कुमार गुप्ता सर। सर आपका बहुत बहुत स्वागत, बहुत बहुत अभिनंदन, नमस्कार सर।
नमस्ते मैम। नमस्ते मैम।
सर है PGT history from KV Dwarka sector five Delhi से। तो सर बताएँगे इस चैप्टर के बारे में विस्तार से, लेकिन उससे पहले हम बता देते हैं हमारे विभिन्न माध्यम कौन कौन से हैं, किस तरह से आप इससे जुड़ सकते हैं और अपने feedback हम तक पहुंचा सकते हैं। तो स्टूडेंट्स आप हमें कॉल कर सकते हैं हमारे फ़ोन नंबर पे, वो है आठ आठ शून्य शून्य चार चार शून्य पाँच पाँच नौ पर। इसके अलावा आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं, हमारा ईमेल आईडी है D T H dot class nine at the rate C I T dot N I C dot I N पर। तो ये तो थे हमारे विभिन्न माध्यम किस तरह से आप जुड़ सकते हैं। तो हमें उम्मीद है कि आप अपने feedback ज़रूर देंगे और इस, इस सत्र से ज़रूर जुड़ेंगे। तो हम रुख करते हैं हमारे एक्सपर्ट सर की तरफ। तो सर Climate हम पढ़ने वाले हैं, तो सबसे पहले तो हम जानना चाहेंगे कि Climate होता क्या है और किस तरह से ये जो सीजन्स हैं प्रभावित करते हैं और अभी कौन सा सीज़न चल रहा है सर?
जी मैम। मैम एक्चुअली ये आज का जो सेशन है वो नाइन्थ क्लास के लिए है और ये जो सिलेबस हमारा है नाइन्थ के साथ साथ आपको सिक्स क्लास के बच्चों को भी ये पढ़ना था।
जी। जी।
हालाँकि लास्ट सेशन में मैंने सिक्स क्लास के सेशन में मैंने बताया था
जी।
कि Climate जो है उसका मेन पर्पज ये होता है कि Climate और वेदर में दोनों में डिफरेंसेज ये होता है कि Climate जो होता है लॉन्ग पीरियड के लिए होता है, जो कम से कम थर्टी इयर्स में ये चेंज होता है, शिफ्ट होता है, पंद्रह दिन बीस दिन एक महीने के अंदर शिफ्ट होता है।
बिल्कुल। हम्म। जी। हम्म।
और climate that is a sum of total condition of the weather in the atmosphere change. जो भी एटमॉस्फेयर में चेंज होता है, हाई टेम्परेचर होती है, लो टेम्परेचर होती है, रेनी सीजन होता है, तो जो वेदर का जो टोटल कंडीशन होता है उस सबको हम जोड़कर हम उसको Climate के रूप में हम डिफाइन करते हैं।
जी।
आज का जो सेशन हमारा स्पेशली जो है ये Climate है और Climate का एक पार्ट होता है सीजन। हम लोग आज सीजन के ऊपर फोकस करेंगे क्योंकि नाइन्थ के बच्चे ये बहुत बड़ा चैप्टर है और क्लाइमेटिक चैप्टर जो है ये इतना कंफ्यूजन वाला चैप्टर है कि अगर इसको ध्यान से ना सुने तो हमें हमेशा कंफ्यूजन बना रहेगा। रही बात की आपका एक प्रश्न था कि अभी ये कौन सा सीजन चल रहा है और सीजन ये क्यों बार-बार चेंज होता है, और इंडिया का सीजन जो है एक अलग सीजन है क्योंकि इंडिया में डिफरेंट टाइप के सीजन का एक्सपीरियंस या अनुभव हमारे यहाँ रहने वाले लोगों को, स्पेशली नॉर्थ इंडिया में रहने वाले लोगों को होता रहता है। कारण यह है कि सीजन का जो चेंज होता है साल भर में लगभग इंडिया में मेनली फोर सीजन के ऊपर हम लोग डिस्कस करेंगे। और ये सीजन जो होता है इसका मेन कारण है हमारा ये rotation and revolution. So rotation जो होता है और रिवोल्यूशन जो होता है इसके कारण से डे और नाइट और दूसरा जो होता है सीजन में चेंजिंग आती है, because due to the situation and the position of the earth in solar system. तो जहां पर सोलर सिस्टम में पोजीशन जो अर्थ का होता है उसके कारण से अर्थ पूरे सराउंडिंग घूमता रहता है सन के, और उसके कारण से इसके ऊपर टेम्परेचर का इंपैक्ट पड़ता है, सीजन का चेंजिंग आता है। इसलिए हम लोग यहाँ पर सीजन के बारे में पढ़ेंगे बच्चों। और ये सीजन जो है बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है और इससे आपके एग्जाम में फाइव मार्क्स सिक्स मार्क्स के क्वेश्चन, लॉन्ग क्वेश्चन पूछे जाते हैं। How many type of the season in India, explain it. तो इसमें जब भी आएगा तो आज संजोग से मैं आपको आज का जो मौसम चल रहा है, वेदर के साथ साथ जो क्लाइमेटिक कंडीशन इंडिया में है, ये कंडीशन जो है इसको हम कोल्ड वेदर सीजन के नाम से हम जानते हैं। और आज तो ये लास्ट वीक जनरली चल रहा है दिसंबर का महीना और क्रिसमस भी आने वाला है एक दिन के बाद में। और ये कोल्ड वेदर सीजन जो है इंडिया में हम लोग विंटर सीजन में सेलिब्रेट करते हैं, जबकि लोकेशनल सेटिंग के कारण से ऑस्ट्रेलिया में यही क्रिसमस जो होता है समर सीजन में सेलिब्रेट किया जाता है। तो यहां पर हम लोग डिस्कस करेंगे कोल्ड वेदर सीजन के बारे में। पहले हम लोग ये जानना चाहते हैं कि how many season in India, अगर ये एग्जाम में आता है क्वेश्चन तो फोर सीजन, इस पे हम आपको ये दिखाना चाहेंगे। आप देख सकते हैं हमको जो हमारा कंटेंट है आज का, इसमें मुख्य रूप से हम पढ़ेंगे फोर सीजन के बारे में। फर्स्ट ऑफ ऑल ये आप देखिए, मैं स्लाइड के द्वारा ये बताना चाहूंगा। इसमें पहला जो है टाइप ऑफ सीजन, ये स्लाइड के द्वारा हम इसको देख सकते हैं। इसमें ये स्लाइड आप देखें, आप ये जो कंटेंट हमारा है टाइप ऑफ सीजन के बारे में, इसमें हम लोग को मुख्य रूप से पढ़ना है। और ये पहला जो कंटेंट है जिसमें हम देखेंगे टाइप ऑफ सीजन, पहला जो है कोल्ड वेदर सीजन जो प्रेजेंट में अभी चल रहा है मैं, और दूसरा जो है उसके बाद हम पढ़ेंगे हॉट वेदर सीजन के बारे में, season of advancing monsoon and season of retreating monsoon.
जी।
ये चार सीजन जो है, फोर सीजन हमारे इंडिया में सबसे इंपॉर्टेंट है और इसी के ऊपर हम डिस्कस करेंगे। आप ये देखेंगे हम यहाँ पर कि सीजन जो होता है ये कई प्रकार का होता है और ये कई जगह इस तरह के सीजन हमें नॉर्थ इंडिया में इसका सबसे ज्यादा।
जी, यानी हम आज सीज़न के बारे में पढ़ेंगे और आपने बताया कि चार तरह के सीजन्स होते हैं, cold weather, hot weather, advancing monsoon, retreating monsoon.
जी मैम,
ये चार तरह के सीजन्स होते हैं।
करेक्ट।
जी।
तो ये चार सीजन में पहला जो हम स्टार्टिंग करेंगे कोल्ड वेदर सीजन जो फर्स्ट है।
और ये cold weather season that is start from mid November to February month, but December and January is the coldest month of the cold weather season. इसमें मुख्य रूप से ये नवंबर और जनवरी के महीनों में सबसे ज्यादा यहाँ पर ठंडी पड़ती है नॉर्थ इंडिया में। और when you go from south to north side, south pole to north pole, so that will be temperature will be decrease, automatic ये ठंडा पड़ता जाता है। और इसके कारण से कड़ाके की ठंडी नॉर्थ इंडिया में, दिल्ली में, जम्मू कश्मीर जैसे एरिया में ये पड़ता है। और इसी समय में हम देखेंगे कि एक विंड चलती है और उस विंड को हम कहते हैं नॉर्थ ईस्ट विंड। और ये विंड जो चलता है, स्लाइड में आप देख सकते हैं कि ये विंड जो है इंडिया के नॉर्थ एंड ईस्ट साइड से चलता है, इसीलिए हम इसको कहते हैं नॉर्थ ईस्ट विंड। और इसको ट्रेड विंड भी कहा जाता है, बिकॉज मोस्टली एंशिएंट टाइम और मिडवल टाइम में जो ट्रेडर्स हुआ करते थे, अरबियन ट्रेडर्स, वे इस विंड का वेट किया करते थे और अपने जब विंड चलता था तो अपने बोट को जो लदे हुए सामान होते थे शिप, उसको वो इसी विंड के सहारे वो एक जगह से दूसरे जगह लेकर चलते थे। इसीलिए हम इसको कहते हैं नॉर्थ ईस्ट ट्रेड विंड। जिसका जो चलता है ये विंड, ये लैंड टू सी एरिया में चलता है due to the low pressure and high pressure area. यहां पर उस समय इंडिया की, नॉर्थ इंडिया की क्लाइमेटिक कंडीशन जो होती है वो ड्राई सीजन होता है और इसको हम देख सकते हैं इस रूप में। आप देखिए बच्चों, यहां पर आप देख सकते हैं कि जो सी एरिया जो होता है, there is the high pressure area due to the low temperature. ये जो होता है लैंड एरिया में हाई प्रेशर एरिया होता है और सी एरिया जो होता है जहां ह्यूज बॉडी ऑफ वाटर होता है वहां पर एरिया जो होता है लो प्रेशर का होता है, क्योंकि वहां की टेम्परेचर जो होता है हाई होता है और उसके कारण से लो प्रेशर एरिया बनने के कारण से हाई प्रेशर से लो प्रेशर के लिए विंड चलता है, जो आप लोग सिक्स क्लास में भी पढ़े होंगे और नाइन्थ के पहले सेशन में भी हमने आपको पढ़ा बताया था कि कैसे लो प्रेशर और हाई प्रेशर का मैकेनिज्म काम करता है। जब हाई टेम्परेचर होगा तो लो प्रेशर बनेगा, जब लो टेम्परेचर होगा तो हाई प्रेशर बनेगा। तो ये जो सीजन जो होता है कोल्ड वेदर सीजन जो होता है, जब हमारा दिसंबर जनवरी फरवरी के महीनों में और नवंबर के महीनों में ये देखेंगे कि समुद्री भाग जो होता है, जो इक्वेटर के पास का एरिया होता है, इंडियन ओशियन का पार्ट का जो एरिया होता है, वहां पर एरिया जो होता है लो प्रेशर बनता है। और वहीं नॉर्थ इंडिया में जहां पर ठंडी कड़ाके की पड़ती है, लो टेम्परेचर होने के कारण से हाई प्रेशर एरिया होता है। तो यहां पर हम देखेंगे कि विंटर डायरेक्शन मानसून विंड, ये देखिए इसका डायरेक्शन कैसे चलता है। विंटर डायरेक्शन मानसून जो चलता है ये नॉर्थ ईस्ट से आपको ये विंड चलता है, समुद्री भागों में बे ऑफ बंगाल होते हुए ये इंडियन ओशियन की तरफ चलता है। इसमें आप देखिए इंडिया का पोजीशन अगर यहां पर है तो यहां पर हम देखेंगे कि नॉर्थ ईस्ट मानसून विंड जो चल रहा है, आप इंडिया में देखिए कहां से चल रहा है। ये नॉर्थ ईस्ट मानसून इसलिए कहा जाता है क्योंकि इंडिया के नॉर्थ और ईस्टर्न पार्ट से ये समुद्री भाग की तरफ चलता है, साउथ की तरफ चलता है, और उसमें सबसे इंपॉर्टेंट रोल होता है वेस्टर्न डिस्टरबेंस का। और ये वेस्टर्न डिस्टरबेंस जो है ये मेडिटेरियन सी, जो कि अफ्रीका और यूरोप के बीच का पार्ट जो होता है मेडिटेरियन सी, वहां से एक विंड आती है जो कि ये आपको इंडिया में वेस्ट साइड से ये हिट करता है। आप देखिए वेस्टर्न डिस्टरबेंस, और इसके कारण से जो विंड इंडिया में नॉर्थ साइड में, ईस्ट साइड में जो होता है वो अपने मुड़ने के लिए मजबूर हो जाता है साउथ के तरफ। और साउथ एरिया में इसलिए ये मुड़ता है क्योंकि उस समय बे ऑफ बंगाल यानी कि बंगाल के खाड़ी में लो प्रेशर का एरिया होता है, और लो प्रेशर का एरिया होता है और इंडियन ओशियन के पास, इक्वेटर के पास होने के कारण से भी ये लो प्रेशर एरिया होता है मैम। तो
बिल्कुल, और बच्चे स्टूडेंट्स देख सकते हैं इस समय अपने टीवी स्क्रीन्स पर विंटर में मानसून के जो डायरेक्शंस होते हैं, north east monsoon, high pressure and low pressure बता रहे हैं सर।
जी तो यहां पर मैम हम ये देखेंगे कि इक्वेटर के पास में होने के कारण से वो सनलाइट वहां ज्यादा पड़ता है, तो हाई टेम्परेचर होता है तो लो प्रेशर एरिया बन जाता है।
जी,
और नॉर्थ इंडिया में ठंडी का मौसम होने के कारण से, कोल्ड Climate होने के कारण से हाई प्रेशर एरिया होता है। तो विंड का डायरेक्शन जो होता है नॉर्थ ईस्ट से साउथ की तरफ हो जाता है, इंडियन ओशियन और बे ऑफ बंगाल की तरफ हो जाता है। दूसरा कारण है कि उसी समय मेडिटेरियन सी से एक विंड चलती है जो कि इंडिया की तरफ हिट करता है नॉर्थ वेस्ट साइड से, और वो आकर इस जो विंड होता है जो नॉर्थ साइड में उसको भी मुड़ने के लिए मजबूर कर देता है साउथ के तरफ। तो इसको हम कहते हैं वेस्टर्न डिस्टरबेंस। और मैं मैम आपको ये बताना चाहूंगा कि जो ये वेस्टर्न डिस्टरबेंस जो आप हम देख सकते हैं तो उसमें हमको ये देखने को मिलेगा कि ये विंड जो होता है जो मेडिटेरियन सी से आता है, ये वेस्टर्न डिस्टरबेंस कहा जाता है, और ये हमारे इंडिया के लिए बहुत ही बेनिफिशियल होता है। इसका एडवांटेज ये होता है कि जनवरी के महीनों में, दिसंबर के महीनों से जनवरी के महीनों में जम के बारिश होती है, और ये मेडिटेरियन सी से आने के कारण से, और ये दो दिन, तीन दिन, चार दिन, पांच दिन दिल्ली जैसे जगहों पर, राजस्थान, दिल्ली, पंजाब, हरियाणा, वेस्टर्न यूपी में बहुत जमकर बारिश होती है। और ये रेन जो होता है that is advantage and beneficial for wheat production. गेहूं के प्रोडक्शन के लिए ये रेन बहुत जरूरी होता है, अगर ये नहीं होता तो फिर प्रोडक्शन यहां पर बहुत प्रभावित हो जाता। तो Mediterranean Sea is the play important role for production of wheat in the North India, specially North West India, जिसमें पंजाब, राजस्थान, हरियाणा, दिल्ली, इन सब जगहों पर यहाँ पर गेहूं की खेती के लिए बहुत ही उपयुक्त मानी जाती है।
जी
और कभी-कभी इसके कारण से दिल्ली जैसे जगहों पर और पंजाब जैसे जगहों पर बहुत ज्यादा ठंडी पड़ता है और ये हमारे मानसून में एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। अब जब ये मानसून जो नॉर्थ ईस्ट मानसून जब चलता है, जिसको हम बाद में रिट्रेटिंग मानसून के रूप में पढ़ेंगे, इसके कारण से ये बे ऑफ बंगाल से होते हुए जब इंडियन ओशियन की तरफ चलता है तो ईस्टर्न कोस्टल एरिया जो है इंडिया का, आप ये देख सकते हैं ईस्टर्न कोस्टल एरिया जो है आप ये देख सकते हैं यहाँ पर ईस्टर्न कोस्टल एरिया, यहाँ पर आप हम देख सकते हैं कि ईस्टर्न कोस्टल एरिया में ये हीट करता है और यहाँ पर भी रेन होती है अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर के महीनों में, स्पेशली तमिलनाडु के कोस्टल एरिया में बारिश होती है और उसी समय में तमिलनाडु को बारिश मिलता है, अन्यथा बारिश तमिलनाडु में साउथ वेस्ट मानसून के थ्रू नहीं होता है। तो चिल्ड्रेन ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है वेट एंड डायरेक्शन का, इसको हम आपको रिटेटिंग मानसून के समय में भी पढ़ेंगे। आगे हम देखिए दूसरा हमारा जो टॉपिक है और ये टॉपिक का नाम है हॉट वेदर सीजन, जिसको हम गर्मी के महीनों के रूप में हम अपने आप को डिफाइन करते हैं और ये हॉट वेदर सीजन को जिसको समर सीजन भी कहा जाता है। और ये हॉट वेदर सीजन जैसा इसका नाम है, नॉर्थ इंडिया में उस समय की क्लाइमेटिक कंडीशन टोटली चेंज हो जाती है जनवरी और फरवरी के महीनों के कंपेयर में, और इसकी परिवर्तन जो चेंजिंग जो देखने को मिलेगा वो मार्च से चेंजिंग शुरू हो जाता है नॉर्थ इंडिया में, स्पेशली ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के ऊपर वाले पार्ट में। और यहां पर देखेंगे temperature remaining high and the pressure fall, यानी कि मैंने आपको पहले बताया कि जैसे टेम्परेचर हाई होता है वहां पर लो प्रेशर के एरिया बन जाता है। तो उस समय मार्च, अप्रैल और मई के महीनों में धीरे धीरे टेम्परेचर बढ़ता जाता है और गर्मी का मौसम शुरू हो जाता है नॉर्थ इंडिया में। और मई के बाद जून तक एक ऐसी विंड चलती है स्पेशली इंडिया के नॉर्थ वेस्ट साइड में, दिल्ली के साइड में और राजस्थान, पंजाब, हरियाणा के साइड में, वेस्टर्न यूपी के साइड में, जिसको उस विंड को, ये हॉट विंड होती है, बहुत गर्म हवाएं चलती हैं और उस समय निकलना बहुत मुश्किल होता है।
जी।
कभी-कभी इसके हीट होने से कभी-कभी लोग गिर जाते हैं सड़कों पे, और इस विंड को हम कहते हैं, जिसको हॉट एंड ड्राई विंड होती है, जो जिसको हम कहते हैं लू, लोकल नाम इसको लू कहते हैं। और इसीलिए कभी-कभी घर के पेरेंट्स जो होते हैं अपने बच्चों को बाहर निकलने से मना करते हैं गर्मी के दिनों में, डे टाइम में, क्योंकि उस समय लू जो चलता है वो बहुत ही वो हीट उसका होता है और उसके कारण से लोगों के बॉडी के ऊपर उसका इफेक्ट पड़ता है। तो इसको हम कहते हैं हॉट वेदर सीजन। अब इसके बाद से आप देखेंगे हॉट वेदर सीजन में what is the position of the sun during the summer season in the India, specially in the north India. You can see here Tropic of Cancer ये टोटली इंडिया को दो पार्ट में डिवाइड करता है, twenty third and half to twenty third and half ये नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में इंडिया को दो पार्ट में डिवाइड करता है, two equal part, southern India and north India. तो ट्वेंटी थर्ड एंड हाफ के ऊपर को नॉर्थ इंडिया कहा जाता है और उसके नीचे के पार्ट को हम पेनिनसुला इंडिया के नाम से भी हम इसको डिफाइन करते हैं।
जी, तो ये बच्चों आप देख सकते हैं कि किस तरह से आप इसको नोट डाउन कर सकते हैं, जो भी मैप दिखाया जा रहा है कि कौन सा पोर्शन किसमें आता है। और जिस तरह से सर ने बताया कि हॉट वेदर में बहुत ही गर्म हवा चलती है जिसको लू कहते हैं।
तो आप ज़रूर इसको नोट डाउन करिए, जो भी इम्पोर्टेंट बात सर बता रहे हैं आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण होगा जब आप चैप्टर को दोबारा से पढ़ेंगे तो। जी।
इस समय मैम ये बताना चाहूँगा, ये ट्रॉपिक ऑफ कैंसर कभी कभी एग्जाम में पूछा जाता है कि ट्रॉपिक ऑफ कैंसर जो होता है वो इंडिया में कि, किस स्टेट से गुजरता है। तो यहाँ पर अगर हम देखें अगर मैप के ऊपर, तो यहाँ पर आप देखेंगे ट्वेंटी थर्ड एंड हाफ जो होता है ये आपको गुजरात एरिया से ये गुजरते हुए और फिर ये नॉर्थ ईस्ट की तरफ निकल जाता है।
जी।
ये ट्वेंटी थर्ड एंड हाफ जो होता है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और इस समय सन का पोजीशन जो होता है इंडिया में ट्वेंटी फर्स्ट जून को सन इसी पोजीशन पे होता है और उस समय सबसे ज्यादा यहां पर गर्मी पड़ती है आ, इंडिया में ट्वेंटी थर्ड एंड हाफ होने के कारण से, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के कारण से, और उस दिन सबसे बड़ा दिन यहाँ का हम कह सकते हैं कि सबसे बड़ा दिन होता है।
हम्म। सबसे बड़ा दिन, जी।
क्योंकि हालांकि बड़ा दिन और छोटा दिन तो हम लोग क्रिसमस से और वेस्टर्न कंट्री के कम, से कंपेयर करके हम लोग सेलिब्रेट करते हैं। जैसे अभी क्रिसमस आ रहा था इसको बड़ा दिन कहा जाता है, मगर ये दूसरे देशों के लिए बड़ा दिन हो सकता है।
जी। हम्म।
हम
सर जैसा आपने जिक्र करा सबसे बड़ा दिन जून 21 होता है और अभी कल ही गया तो उसको सबसे छोटा दिन भी कहते हैं।
जी जी मैम, सबसे छोटा दिन कहेंगे, ठीक है मैम।
जी, यानी इक्कीस दिसंबर।
तो जी मैम, और ये उसी समय से क्या होता है ना कि टाइम का कैलकुलेशन चेंज होने लगता है।
जी। हम्म।
टाइम का कैलकुलेशन का मतलब डे और नाइट का जो एवरेज जो होता है उसमें परिवर्तन होने लगता है।
जी। हम्म।
तो जो ट्वेंटी फर्स्ट आप देखेंगे कि जून जो होता है इंडिया में, उस समय दिन जो होता है बहुत बड़ा होता है और शाम जो होता है, सनसेट जो होता है वो लगभग छह बजे के बाद होता है। जबकि अभी के मौसम में अगर हम देखते हैं आज दिसंबर में वो बहुत जल्दी हो जाता है।
जी। जी।
तो यहां पर हम देखेंगे ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के, के ऊपर ही सन का पोजीशन होता है और उस दिन हमारा जो होता है उसी दिन के बाद से सन का पोजीशन धीरे धीरे साउथ के तरफ आने लगता है और ये साउथ की तरफ आने के कारण से इसका कंडीशन जो होता है सिचुएशन सीजन में चेंजिंग आने लगता है। नेक्स्ट अगर हम देखते हैं यहाँ पर देखिए ये सन का पोजीशन वहीं पे आएगा, ये मैप में बच्चे देख सकते हैं। और इक्वेटर के ऊपर होने के कारण से, इक्वेटर के पार्ट में आने के कारण से इसका पोजीशन धीरे धीरे चेंज होता जाएगा। यहाँ पर बच्चे हमारे देखेंगे नेक्स्ट एडवांसिंग मानसून के रूप में। हालांकि एक चीज और मैं अपने बच्चों को ये बताना चाहूंगा, सीजन ऑफ एडवांसिंग मानसून के पहले जो हम लोग देख रहे थे यहाँ पे, ये आपको जो सीजन, जो समर सीजन की बात जो मैं कर रहा था, उसमें इसका फीचर सबसे बड़ा यही है कि जैसे जैसे हम साउथ से नॉर्थ की तरफ जाएंगे टेम्परेचर इंक्रीज होगा।
जी।
अभी कोल्ड सीजन में टेम्परेचर डिक्रीज होगा, मगर इक्वेटर से जब हम नॉर्थ पोल की तरफ जाएंगे समर सीजन में तो टेम्परेचर वो इंक्रीज होता जाता है, इक्वेटर तक इंक्रीज होगा।
हम्म। हम्म।
हालांकि उसके ऊपर और जाने पर तो नॉर्थ पोल की तरफ जाने पर वहां पर टेम्परेचर डिक्रीज होगा, मगर स्पेशली इंडिया की हम बात करें तो जब इक्वेटर से यानी कि केरला या तमिलनाडु से अगर हम दिल्ली की तरफ जाएंगे तो टेम्परेचर धीरे-धीरे बढ़ता जाता है।
हम्म। बढ़ता जाएगा।
तो ये हमारा समर सीजन में ही होता है, कड़ाके की गर्मी पड़ती है और उसी समय बच्चों को छुट्टी भी दिया जाता है और समर सीजन उसी समय होता है, समर वेकेशन भी स्कूलों में हो जाता है बच्चों आप लोग का। अब हम नेक्स्ट आपको जो स्टार्ट करने वाले हैं जिसमें हम कहते हैं season of advancing monsoon, that is a very very important, और इसको समझना बहुत बड़ी चीज है, ये नहीं समझे तो आप कुछ नहीं समझे।
हम्म।
तो इसमें हम आपको ये बताना चाहेंगे कि समर सीजन के बाद जो एडवांसिंग मानसून जो स्टार्टिंग होती है वो 15 जून के बाद होता है। जनरली अब इसमें थोड़ा सा चेंजिंग आ गया है, परिवर्तन हो गया है।
हम्म। जी।
और ये जून के पहले अगर हम देखते हैं, जब मई के महीनों में, जब बैसाख हिंदी में हम कहा जाता है, तो उस समय समर सीजन के कुछ और फीचर्स हैं। क्या होती है कि जो लू चलने के साथ साथ कभी-कभी नॉर्थ इंडिया में और स्पेशली यूपी, बिहार, बंगाल एरिया में एक स्टॉर्म आता है, आंधी आती है, और ये आंधी जो होती है धूल भरी होती है जिसमें डस्ट होता है, और ये आंधी जो आता है इसके कारण मेन होता है low pressure and high pressure. क्योंकि जब लो प्रेशर एरिया जो बनेगा तो समुद्री भागों से हवाएं बहुत फास्ट चलती है और अपने साथ इतनी वो तेज हवा चलती है कि अपने आसपास का जो एरिया का जो धूल और मिट्टी को वो उड़ा कर और वो ऊपर की तरफ लेकर चलती है। और वो महीना जो होता है हिंदी का बैसाख का महीना होता है, और उसी समय बंगाल के एरिया में बैसाख के महीने में जो हमारे यहाँ मई और जून के लमसम का महीना होता है, उस समय बैसाख के महीने में खूब धूल भरी आंधी जब आती है और उसके कारण से पॉलीथीन वगैरह का आसपास का जो चीजें होता है वो उड़ने लगता है ऊपर की तरफ, तो उस चीज को हम कहते हैं काल बैसाखी। और ये काल बैसाखी जो होती है ये बहुत ही पॉपुलर है। ये स्लाइड आप देखें यहाँ पे, तो ये स्लाइड आप देखिए यहाँ पे।
जी। तो, अ, स्टूडेंट्स हम बात कर रहे हैं रेनी सीजन के बारे में। सर बता रहे हैं रेनी सीजन यानी मॉनसून का सीजन जिसमें बरसात होती है। और, अ, आप ज़रूर पॉइंट्स बनाते जाइए, आपके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट रहेगा क्योंकि ये सारी इम्पोर्टेंट बातें सर बता रहे हैं जो आपको नोट डाउन करनी चाहिए, आपके लिए काम आएंगी। जब भी आप दोबारा से रिवाइज करेंगे तो इन पॉइंट्स से आपको बहुत मदद मिलेगी। तो हम पढ़ रहे हैं रेनी सीजन यानी मॉनसून के बारे में। जी।
बच्चों की एक बात जरूर कहूंगा मैं कि हमारे स्टूडेंट ये समर सीजन के समय में काल बैसाखी को जरूर याद रखेंगे, क्योंकि काल बैसाखी का महीना जो होता है ये बंगाल में जाना जाता है, धूल भरी आंधी चलती है, स्टॉर्म एक चलता है, और उसमें कभी-कभी लोग इसको कहते हैं वो एक के साइक्लोन जैसा सिचुएशन हो जाता है, लो प्रेशर और साई और हाई प्रेशर के कारण से हवाएं इतनी तेज चलती है कि वो वहां के धूल वगैरह और पॉलिथीन वगैरह को उड़ाकर वो एक जगह से दूसरे जगह उड़ाकर चलती है। तो वहां पर यह स्थिति देखा जाता है कि उससे के कारण से कभी-कभी छोटे-छोटे बच्चे जो बाहर खेलते हैं वो दरवाजे पर गिर, गिरने लगते हैं, अनबैलेंस हो जाते हैं, तो उनकी माँ कहती है कि बेटा जल्दी से यहाँ से हट जा, नहीं तो ये भूत आ गया है, क्योंकि उस समय बच्चे अनबैलेंस हो जाते हैं। भूत वगैरह की कोई ऐसी बातें नहीं होती है, मगर वो धूल भरी आंधी के कारण से बच्चे अनबैलेंस हो जाते हैं, इतनी तेज आंधी स्टॉर्म चलता है, इसलिए उनकी माँ जो होती है बच्चों को घर में बंद कर देती हैं। तो ये काल बैसाखी का महीना बच्चे याद जरूर रखेंगे।
जी।
और उसी के बाद जो होता है केरला के कोस्टल एरिया में और कर्नाटका के कोस्टल एरिया में एक समुद्री भागों से एक विंड चलता है जिसको हम साउथ वेस्ट विंड के नाम से जानते हैं, और उस विंड को हम डिफाइन करते हैं सीजन ऑफ एडवांसिंग मानसून। और ये advancing monsoon, because India is the monsoon country and totally Indian economic depend on the monsoon. यहां पर आप देखेंगे this is a rainy season and also known as the monsoon season. Our crop production depend very much on the season because total our Indian economy totally depend on the monsoon. So children, don't forget, monsoon is a very very important for the Indian economic, and our per capita income, then also contribution in the GDP totally depend on the monsoon, we can say now position, because mostly people they are involved in the agriculture, indirect and indirect, they are getting also job. तो यहां पर हम सीजन की बात करेंगे तो एक जो सीजन आ रहा है उसमें एडवांसिंग मानसून की बात करेंगे। अब ये एडवांसिंग मानसून पर जब देखेंगे तो बेटे आप ये देख सकते हैं कैसे रेन हो रहा है ये आप स्लाइड में, और इस रेन का कारण क्या है, साउथ वेस्ट विंड। और ये साउथ वेस्ट विंड जो है ये इसी के द्वारा इंडिया में टोटली टू थर्ड एरिया में इंडिया में बारिश होती है, जिसको हम एडवांसिंग मानसून के रूप में जानते हैं। ये विंड जो होता है इंडिया के साउथ वेस्ट साइड से चलता है, और ये साउथ वेस्ट से चलने के पहले जून के महीने से पहले की बात मैं कर रहा हूं मैं, आप देखेंगे तो पहले ये कोस्टल एरिया केरला और कर्नाटका के एरिया में मई के महीने में ही ये मानसून आना शुरू हो जाता है, और वहां मैंगो को ये क्या करता है कि पकने में मदद करता है, इसीलिए इसको मैंगो शावर के नाम से भी हम जानते हैं, जिसको हिंदी में आम वृष्टि भी कहा जाता है, और वो मैंगो को पकने में बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। यहां पर जो होता है मानसून जो होता है इंडिया के साउथ और वेस्ट साइड से चलता है, इसलिए इसको साउथ वेस्ट मानसून कहते हैं। That is also divide in the two branches from south west side from India, और ये दो ब्रांचेज में बढ़ जाता है, जिसको एक को कहते हैं अरबियन सी ब्रांचेज, और इसके कारण से इंडिया के western coastal area, then गोवा, महाराष्ट्र और बॉम्बे तक, इवन की मध्य प्रदेश तक का एरिया जो होता है इसके थ्रू रेन रिसीव करता है। और दूसरा जो सबसे इंपॉर्टेंट ब्रांचेज होता है जिसको हम बे ऑफ बंगाल ब्रांचेज के नाम से जानते हैं, ये बे ऑफ बंगाल यानी कि तमिलनाडु के नीचे से क्रॉस करके बे ऑफ बंगाल की तरफ चला जाता है। आप देखेंगे पोजीशन में यहां पर, और इसको हम कहते हैं बे ऑफ बंगाल ब्रांच। आप यहां देखेंगे तभी आपको समझ में आएगा। यह मैप आप देखिए, और ये मैप देखेंगे movement of south west monsoon, इसका मूवमेंट ऑफ डायरेक्शन क्या होता है। नीचे का एरिया देखिए हाई प्रेशर एरिया बन जाता है, और उसी समय लैंड एरिया जो नॉर्थ इंडिया का पार्ट होता है, जो आपको उत्तर प्रदेश, बिहार, दिल्ली, हरियाणा, पंजाब के एरिया होता है, हाई टेम्परेचर होने के कारण से लो प्रेशर एरिया हो जाता है। और जैसा बच्चों मैंने आपको बताया था, मैकेनिज्म है, विंड का डायरेक्शन जो होता है high pressure to low pressure की तरफ चलता है, उसका डायरेक्शन वही होता है।
जी।
और यहां पर जो समुद्री भाग है, यहां पर देखिएगा पानी का ज्यादा मात्रा होने के कारण से huge body of water there, तो वहां पर आप देखेंगे कि ये हाई प्रेशर के एरिया क्रिएट होता है और यहां पर विंड का डायरेक्शन यहां पर चेंज होगा।
जी जी बिल्कुल बच्चों, आप देख पा रहे हैं।
आप
और हमने अभी तक तीन सीजन्स के बारे में जान लिया सर, है ना?
जी मैम।
तो हमारे सत्र में कुछ ही मिनट शेष हैं, तो हम जाते जाते चौथे सीज़न का भी थोड़ा सा बता देते हैं।
नहीं मैम, अभी आज उसको वो हो नहीं पाएगा, पहले इसको हमें बताना जरूरी होगा, थोड़ा सा इसको स्लाइड की तरफ लाए।
जी जी अच्छा जी, तो उसको हम नेक्स्ट पार्ट में, ओके नेक्स्ट पार्ट में ले लेंगे हम। तो सर आ, आगे बढ़ते हैं हम, दो तीन मिनट ही शेष हैं। जी
ठीक है मैम, कोई ये बात नहीं है, इसको नेक्स्ट सेशन में हम लोग कर लेंगे। मगर यहाँ पर ये जानना बहुत जरूरी है कि हमारा ये विंड का डायरेक्शन जो होता है बच्चे अपने ये माइंड में रखेंगे कि हमेशा जो होता है हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ चलता है। और मैप जो देखा आपने, इसको नेक्स्ट सेशन में हम दिखाएंगे कि कैसे ये विंड चलता है और क्यों चलता है। और ये विंड जो होता है इसी को हम ट्रेड विंड कहते हैं, और क्यों ट्रेड विंड कहते हैं। और ये ट्रेड विंड जो होता है जिसको पहले नॉर्थ नॉर्थ ईस्ट विंड के रूप में हम जानते थे, आइडेंटिफाई करते थे। ठीक है, आज का सेशन हम यहीं समाप्त करते हैं मैम।
बिल्कुल जी, बहुत बढ़िया, बहुत ही आपने खूबसूरती से विस्तार से हमें Climate के बारे में जानकारी दी और जब तक हमें मैप के ज़रिए समझ ना समझे तब तक हमें समझ में नहीं आता और बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारियाँ दी सर ने। सर आप यहाँ आए और हमारे स्टूडेंट्स एंड लर्नर्स को इसके बारे में विस्तार पूर्वक बताया, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। और हम इसका अगला पार्ट अगले सत्र में लेंगे और हमें उम्मीद है कि जो हमारे जो स्टूडेंट्स हमें देख रहे हैं उन्हें उन्होंने नोट डाउन कर लिए होंगे सर ने जो इम्पोर्टेंट पार्ट्स, इम्पोर्टेंट बातें बताई हैं और आप ज़रूर नोट्स बना रहे होंगे साथ साथ।
धन्यवाद मैम।
तो स्टूडेंट्स अब हमें दीजिए इजाज़त, लेकिन आप कहीं मत जाइए, आप जुड़े रहिए ई विद्या चैनल से, क्योंकि कुछ ही पलों में हम फिर हाजिर होंगे कक्षा नौ के लिए मैथमेटिक्स का सब्जेक्ट लेकर। तो हमें दीजिए इजाज़त, नमस्कार।